हेलो गाइज क्या हाल चाल कैसे हो आप सब नमस्कार सच्रियकाल आदाब होप आप सब ठीक होंगे तो आज का जो मेरा व्लॉग है वो आपको मेभी कवर फोटो से पता चल जाएगा कि वो क्या है अन्बॉक्सिंग किस चीज की होगी सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगी कि आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और लाइक कमेंट शेयर जरूर करते रहे अगर वीडियो आपको पसंद आती हो मेरी तो ने तो कोई बात नहीं आप स्किप भी कर सकते हैं संप क्या कर सकते हैं न मैं किसीको भी फोर्स नहीं कर सकती बागि मेरी तो कोशिश है अभी मैंने स्टार्ट अप किया है तो थोड़ा सलो बना था मैं वीडिय tarde क्योंकि naturally मैं थोड़ा सा स्लोब पता नहीं वह बचपन से है भीक्लाइव हम और नहीं मैं ज्यादा बोलते हैं PS5 तो आप थोड़ा गेस लगा सकते हैं कि मतलब ये क्या चीज हो सकती है ठीक है तो चल्ब अन्बॉक्स करते हैं इतना बड़ा बॉक्स है ये अन्बॉक्स करना ही मिस्के लो रहा है अच्छा इधर से भी बॉक्स ओपन होता है ये शायद इधर से होलना बढ़ेगा मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा मैंने गलत खोल दिया क्या गलत खोल दिया है आइ थिंक सो चलो गोई ना क्या हो गया इधर से खूल लेते है अधर खुलता है तो तो ये खूल क्यों नहीं रहा है नहीं इधर से ये चलो इसको क्या दरूं पल्टा दू अब पल्टा नहीं पंता जो पहले मैं खुद देख लूं बाग में बताती हूं आप लोगों को भी वाओ तो गाइज ये है डाइसन एयर रैप कम्प्लीट लॉंग तो ये है रोस गोल्ड जो की लिमिटेड एडिशन है रोस गोल्ड पिंक कलर है इसका तो ये सबसे मतलब मतलब अभी आप बोल सकते हो कि दुनिया का सबसे अच्छा मतलब हेर स्टाइलिंग के लिए मतलब ये सबसे अच्छा एक्यूपमेंट है जो की मेरा फीब्रेट है मेरा ड्रीम कम्प्लीट हुआ सो आप लोग ऐसे दुआएं देते रो ऐसे मेरे ड्रीम सारे पूरे होते जाएं मैं एक्साइटेड इतनी हूं मेरा मन भी नहीं कर रहा है इत इसके साथ ना और कॉंप्लिवेंटरी कि एक वह मिलता है नेम भी आप इसके दानी बौक्स को अपर जो इसका स्टोरेज बॉक्स है उसके उपर आप प्लेम करवा सकते हो स्टोर पर जाकर वह आपको ऑबैंड्य में उन्डिंदॅल आ पड़ेगा वहां िटोर पर अपर ज निकाल देंके निकालना बहुत तफ है यार इस निकालना पड़ रहा है वो भी टाइम ले रहा है कि चालो अब इतना एस्थेटिक वेव है तो मैं सौरी नहीं बना वारी हूं क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटन हूं और मुझे जल्दी जल्दी प्यारा सा बॉक्स देखना है थोड़ा इसको जफरी डाल लू न इतनी वेट करवाई है क्योंकि मैंने ये ना स्टोर पे गई थे हम दुबई मॉल तो वहां पे मिला नहीं था तो यह जो था ओनलाइन अवेलेबल था इसलिए मैंने इसको ओर्डर किया था डाइसन की वेबसाइट से जो कि मतलब प्री ओर्डर किया था मैंने क्योंकि यह लिमिटेड एडिशन है तो उनके स्टॉक में था नहीं तो इसको आने में अप्रॉक्स तेन दिन लगे जो कि म हम अपना ओडर ट्रैक नहीं कर सकते हैं डिरेक्ट हमें कॉल करनी पड़ती है इनके कस्ट्रमर की यार को तो देखो यार ना प्यार है और जो मैं ने इंग्रेव करवाऊंगी न वो यहां पे होगा इस जगह पे वो यहां पे नेम एंग्रेव करते हैं वो मैं दुबई मॉ जाके करवा कि आओंगी कल जाओंगी जोकी में यार कितनी अच्छी फिनिशिंग है नीचे वेल्वेट है वाव सो क्यूट चलो करें ओपन इसको फिर कर दिये अच्छा वाव तो इसका जो यह है इसके नीचे फॉर्म लगी हुए है प्रॉपर इसमें बताया हुआ है कि हाई यार कि यह सब चीजें कैसे यूज करनी है पूरा एयर रैप कैसे यूज करना है एक एक चीज इसमें डीटेल में बताई हुए है इन्होंने बटाए लव द अच्छा यह उसका बॉक से जाथ ही ना तो गाइस यह है हमारा दाइसन वाव अच्छा इतनी जादा पैकिंग है इस तरह इसके वायर इसके अंदर रखिया है वाव अच्छा मैं यूजी वर्जन मगवाया है मैंने तो इसलिए इसका जो प्लग है वो भी ऐसा ही है तो यह है डाइसन अभी मैं इसको यूज नहीं करूंगी अभी यह सिर्फ अन बॉक्सिंग का वीडियो बना रही हूं मैं यूज करके बताऊंगी वो भी मैं नेक्स्ट व्लॉग में जो कि आप अगर सब्सक्राइब करोगे क्या करूं यार भूक लगी हुए है खाना खाना है तो मेरे जबान भी फिसल रही है तो सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को और बैल आइकन प्रेस कर देना तांकि आपको नोटिफकेशन मिल जाए कि नेक्स्ट व्लॉग मेरा आ रहा है तो अभी इसको अभी अभी मैं यार इसके रैपर उतारूं भी ने सौरी अभी थोगा मैं इसको निहार लूँ अच्छे से देख लूँ यह सिर्फ एकी चीज है अभी तो लगी अच्छा निकलेगा भी कैसे अभी मुझे यह जो इसकी अटेश्मेंट्स है वो मुझे प्रॉपर ली जाने नहीं नहीं आरी और नहीं मुझे पता चल रहा कि निकालनी भी कैसे है अब मैने लगा तो दी है बट निकालनी कैसे यह नी समझ आ रहा I don't know इसका कुछ लॉक है यहां क्या चीज है कि यहां पर बना है कुछ आइकन सा कि अनलॉक करके आप निकाल सकते हूं तो यह इसका एक बटन है यहां पर बना हुआ कि अटेज्मेंट को यहां पर ऐसे लगा के तो फिर यहां से अनलॉक करना है नीचे को बटन प्रेस करके तो अटेज्मेंट जो है निकल जाएगी कि तो बताते हो यार और क्या क्या है इसमें तो यह एक ड्रायर यह क्वांडा स्मूथ ड्रायर है जो कि इसी वाले वर्जन में आया है सिर्फ अभी तक रोज गोड्र पिंक वाले में और इसके इलावा मेरे जो favorite वाले वो क्या है पता ही होगा सब लग्कियों को पता है कि क्या favorite है हमारा Curls हम लग्कियों को सबसे ज़्यादा पसंद है Curls तो वो एर रैप curl है हमारा ये दिखिए So cute इसको भी हम यूज करेंगे बाद में इसमें दो बैरल है Curl बैरल दो है इसमें ठीक है और एक और चीज़ है ये ये ब्लो ड्राइ ब्रश है क्या बच्छ है इसमें तो ये कि ये है ये भी स्मूथनिंग ब्रश है जो कि दो तरह के यहां पर इसमें अवेलिबल जो है तो इसमें टोटल मतलब ये हो गया हमारा एर रैप मशीन और इसके साथ ही टोटल एट अटेच्छमेंट्स है देख यार इसका क्लीनिंग वाला भी ब्रश है वो किदर मुझे समझ नहीं जाना अभी देखती हूं अच्छे से कि है क्या कुछ अच्छे से लगी आटेखती है अच्छे लाँ अच्छे लाँ अच्छे तो यह इसका साथ में इन्होंने बताया हूँ है कि आप इसकी एप्लिकेशन डाउनलोड करो तो उसके बेनिफिट जो भी है तो वो इसमें पता चलेंगे स्कैन करने के लिए कोड दिया हुआ है एक बुक लेट सी है तो लेट सी करेंगे हम इसको भी स्कैन ओके तो वो जिसमें वायर थी रखी हुई उसी में ये ब्रश है तो ये है गाइस क्लीनिंग के लिए ब्रश जो इसी वाले सिर्फ एयर रैप में आता है ये वाले सेट में तो इसमें टोटल जैसे ये स्टोरेज बॉक्स हो गया ये सारी अटेजमेंट्स हो गी और ये ब्रश हो गया ये क्लीनिंग के लिए एस्पैशली यहां पर मतलब ऐसे इसको डालके इसकी क्लीनिंग होती है क्योंकि mostly क्या होता है कि हम बार बार डेली जैसे य्यूज रैप तो मतलब डेली के वालों का पता नहीं क्या कुछ किसी के अगर डैंडरफ हो यह कुछ भी मतलब dust भी है तो वह उसमें चले जाती है तो वह चलना बंद हो जाता है तो लोग mostly डर जाते हैं कि पता नहीं डाइसन खराब हो गया बट एक्चल में वो खराब नहीं होता है वो एक्चली क्लीन करने वाला होता है उस टाइम पर उसमें डस्ट चली ही होती है बहुत जादा तो बाकी चलो मिलते हैं फिर जल्दी ही अगले पर इसके रैप उतार के सब कुछ बता के दिखाऊंगी मैं रियूज भी डालूँगी इंस्टाग्राम पर चेक करना तो अभी के लिए तो फिलहाल इतना ही मैं दिखाऊंगी आपको क्योंकि मैं बहुत जादा एक्साइटेड हूं तो मैं खूद मतलब मुझे यकीन नहीं को यूज करूँ मैंने हैड वाश किया कि मैं फटा फट इसका ड्रायर यूज करूँ यह वो सब कुछ तो नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं तब तक के लिए अपना ध्यान रखना इंग्रेविंग बार भी साथ को इंग्रेविंग करान जाना एड़ा तो देना हूं कुछ मैं दस चुकी हैं पहले भी सब्सक्राइब करना मत भूलना लाइक कमेंट शेयर जुरूर करना और बताना फिर इसको यूज करने के बाद मैं जैन्यूर्ण आपको रिव्यू बताऊंगी और इसकी 14 देस्की मनी बैक गयरंटी है अगर आप लोगों को यह पसंद नहीं आता है यह तो विदिन 14 देस हम वापस कर सकते हैं डाइसन को और वो फुली फुली आपका जो कैश है वो रिफंड करेंगे तो चलो ट्राइब करते हैं डाइसन बाइबाई